दोस्तों, इतिहास में पहली बार बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा वर्ष 2023 में होने वाली सभी परीक्षाओं का कैलेंडर जारी कर दिया गया है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बिहार बोर्ड मैट्रिक, इंटर और DElEd सत्र 2023 और 25 में नामांकन के लिए ऑनलाइन अप्लाई कब से होगा और एग्जाम कब होगा, सभी परीक्षाओं का तिथि जारी कर दिया गया है। तो एक बार आप सभी लास्ट तक अवश्य बने रहिए, संबंधित परीक्षाओं की तिथि के बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आज दिनांक 9 दिसंबर 2022 को ये शेड्यूल जारी किया गया है, जिसमें सबसे पहले तो मैट्रिक इंटर वार्षिक परीक्षा 2023 का जिक्र किया गया है, जिसमें आप सभी देखेंगे जो इंटर का एग्जाम है 1 फरवरी से लेकर 11 फरवरी 2023 तक दोनों पालियों में आयोजित होगी। वहीं मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2023 का आयोजन 14 फरवरी से लेकर 22 फरवरी 2023 तक दोनों पालियों में आयोजित होगी। तो ये जो है पूरा शेड्यूल नीचे दिया गया है। इसके अलावे एक और बहुत बड़ी अपडेट है, वर्ष 2023 में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2023 का भी आयोजन किया जाएगा, यानी कि एसटीईटी आयोजित की जाएगी। जो भी स्टूडेंट DElEd में एडमिशन ले रखे हैं या DElEd जिनका क्लियर हो चुका है, आप लोगों को एक सुनहरा अवसर मिल रहा है शिक्षक बनने का। तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा एसटीईटी का आयोजन किया जाएगा, जो कि 6 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल 2023 तक जो है संभावित तिथि निर्धारित की गई है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी को बता दें कि सत्र 2023 से 25 में DElEd सत्र में नामांकन लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन कब से होगा और एग्जाम कब होगा, एडमिट कार्ड कब आएगा, वो चीज़ें भी बताई गई है। Bihar बोर्ड वर्ष 2023 का एग्जाम कैलेंडर डाउनलोड करने के लिए आपको अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र को ओपन करना है और गूगल में आपको सर्च करना है Kosi Study. देख लीजिए दोस्तों, आपको इसी तरीके से सर्च कर लेना है Kosi Study. आपका पेज जो है इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर आएंगे DElEd के सेक्शन में या फिर लेटेस्ट अपडेट में भी आपको मिल जाएगा, या फिर आप सबसे ऊपर में ही यहाँ पर आप सभी को ये चीज़ें मिल जाएगा। अभी यहाँ पर अपडेट नहीं हुआ है, यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। हालांकि DElEd कैटेगरी में अगर आप आते हैं तो सबसे पहले ही आपको एग्जाम कैलेंडर का लिंक जो है आपको मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए Bihar Board Exam Calendar 2023, इस लिंक को आपको ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर सभी प्रकार की जानकारी आसान शब्दों में दी गई है, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप जो है मेंशन किया गया है कौन सा परीक्षा कब होने वाला है। इसके बाद आप नीचे आते हैं तो DElEd परीक्षा का कैलेंडर आप सभी देख लीजिए। राज्य के सभी DElEd कॉलेजों में नामांकन हेतु 2023 में नामांकन हेतु यहाँ पर देखेंगे संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2023 का आयोजन होना है, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन 16 जनवरी से लेकर 30 जनवरी 2023 तक ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। सत्र 2023 से 25 में नामांकन के लिए 16 जनवरी से ऑनलाइन आवेदन शुरू हो रही है और अंतिम तिथि 30 जनवरी 2023 तक निर्धारित है। तो आप सभी आंख बंद करके तैयारी में लग जाइए।
इसके बाद इसका एडमिट कार्ड जो जारी किया जाएगा 2 मार्च 2023 को जारी किया जाएगा और प्रवेश परीक्षा जो होना है 23 मार्च से लेकर 20 मार्च 2023 तक ऑनलाइन आयोजित हो होगी, जैसे कि इस बार आयोजित हुई है। इसका जो है उत्तर कुंजी जो है आधिकारिक वेबसाइट पर 27 मार्च को लगभग जारी किया जाएगा और 27 से लेकर 30 तक आप सभी आपत्ति भी इस पर दर्ज कर सकते हैं। इसके बाद जो है जो इसका नामांकन प्रक्रिया चलेगी, फर्स्ट मेरिट लिस्ट, सेकेंड या थर्ड मेरिट लिस्ट जो आएगा, अलॉटमेंट लेटर आएगा, वो जो है जून में ये प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। और नामांकित सभी प्रशिक्षु जो 2022-24 में अभी अभी नामांकन ले रहे हैं, इनका रजिस्ट्रेशन होना है। तो रजिस्ट्रेशन जो है 28 जनवरी से लेकर आठ आठ फरवरी 2023 तक चलेगी। यह तिथि बाद में आगे भी विस्तारित होगी। इसके अलावे DElEd का जो मूल रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी होगा वेबसाइट पर, वो जारी होगा 2 मार्च को, ठीक है। आप सभी 13 मार्च तक जो है प्राप्त कर सकते हैं अपने कॉलेज से। DElEd फेस टू फेस परीक्षा का जो आयोजन होगा 2023 में, वो जुलाई अगस्त में होगा और इसका परीक्षा फल का प्रकाशन भी अगस्त सितंबर 2023 में होगा। और आवश्यकता अनुसार जो है इस शेड्यूल में थोड़ा बहुत तिथि विस्तारित की जा सकती है, शेड्यूल में बदलाव की जा सकती है। लेकिन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा इतिहास में पहली बार जो है एग्जाम का शेड्यूल जारी किया गया है। बाकी एग्जाम का शेड्यूल डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आप सभी देखेंगे Bihar board exam calendar 2023 PDF download, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा, वहाँ पर ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर पीडीएफ जो है शेयर कर दिया गया है, तो आप सभी वहाँ से पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। साथ ही साथ बिहार बोर्ड मैट्रिक इंटर का जो है एग्जाम शेड्यूल जारी किया गया है, तो आप सभी उसका भी जानकारी यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा आगे और भी विस्तार से वीडियो आएगी DElEd Admission को लेकर खास तौर पर, तो आप सभी हमारे साथ बने रहिए। वीडियो को लाइक कीजिए, नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आप चाहते हैं कि वर्ष 2023 और 25 में नामांकन हेतु आप ऑनलाइन क्लास करें, यानी कि प्रवेश परीक्षा के लिए आप चाहते हैं क्लास फ्री में पाएँ, तो इसके लिए कमेंट करके आप बताइएगा क्लास आप पाना चाहते हैं, तो कोशिश करेंगे हम आपको एक से दो विषय का जो है फ्री क्लास हम दे सकें। तो निश्चित रूप से आप सभी कमेंट भी जरूर कीजिएगा, ज़्यादा संख्या में कमेंट आएगा तो इस पर हम विचार जरूर करेंगे। और आप सभी हमसे जुड़े रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए, नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।